Question number 14, ज्यान से देखो बहुत important question, x root 1 plus y हमें दिया हुआ है, plus y root 1 plus x equals to 0, अब यहाँ पे हमें dy by dx प्रूफ करने के लिए बोला है, that is dy by dx को प्रूफ करो, क्या, minus 1 upon 1 plus x का whole square, ठीके, तो अब कैसे प्रूफ करेंगे इसे, ज्यान से, सोचो, देखो, अब यहाँ पे जैसे root है, तो answer में dy by dx में तो कोई root नहीं है, तो पहले हमें क्या दिमाग में आएगा, हमें पहले इस equation को simplify करना है, अब आप सबने 0 का derivative पढ़ा है, यह बताओ, constant का derivative तो आप सब ने बूला हुआ है, क्या, 0, बट 0 का derivative क्या होगा, 0 का derivative हम नहीं कर सकते हैं, ज्यान रखना, clear, तो हम यहाँ पे पहले क्या करेंगे, 0 को भी हमें अटाना है, clear, यानि अब इसको proper simplified form में expression लाओ पहले, ठीके, तब उसके बाद हमें dy by dx का differentiation करके ही आ जाएगा, अगर ये भी जान से सोचो, minus 1 by x square किसका differentiation होता है, 1 by x का, 1 by x का, यानि हमें 1 by 1 plus x की form में चाहिए y, तब हम ये proof कर पाएंगे, clear, तो हमें पहले इस equation को modify करना है, मतलब simplified form में लाना है, ठीक है, कैसे, अब इस पूरी term को देखो, यहां से हमने उधर बेज दिया, तो क्या हो minus y root 1 plus x, clear, अब अगर हमें root हटाना है, तो क्या कर दे हम यहां पे, squaring both side, clear, तो squaring both side कर दिया हमने, सो क्या हो जाएगा, x square और इसका root अट गया, 1 plus y हो गया, सिर्फ यह, minus का square, plus y, y square हो गया, और root अट गया, यहां पर भी 1 plus x, यहां तक clear हुआ, अब bracket open कर दिया हमने, x square plus x y, equals to y square plus x y square, x square y, यहां पर, clear, now, अब हम क्या कर रहे हैं, देहां से देखो, हमें y equals to बनाने, ठीक है, यह even हमने y square इधर बेज दिया, और x square वाला इधर, देखो, x square minus y square, equals to x y square minus x square y, अब यहां पर देखो common क्या आ रहे हैं, आपका, x, y, bracket में क्या बचा, y minus x, और यहां पर क्या common आ रहे हैं, यहां पर हम कौन सी identity apply कर सकते हैं, a square minus b square, तो क्या हो जाएगा, x plus y और x minus y, यहां तक clear है बेटा, अब देखो, x minus y और y minus x है, अगर हम इनको divide कर दें, तो क्या बचेगा, minus 1, क्योंकि multiply हो रहे हैं यहां पर, यह वहां भेज दो, shift करा दो, x plus y, यहां बचा, xy bracket y minus x, whole upon x minus y, तो जब इसमें यह divide हुआ, तो क्या बचेगा, minus 1, तो क्या बचेगा, x plus y equals to minus xy, यहां तक आया, clear, अब हमने क्या किया, देखो, minus xy को भी इधर ले आओ, और x को वहां बेज दो, तो क्या हो जाएगा, y plus xy equals to minus x, ठीके, यहां से देख लो, बेटा step, clear है यहां तक, अब हमें y equals to बनाना है, तो y equals to, यहां पर y अगर हमने common लिया, तो क्या बचेगा, bracket में, one plus x equals to minus x, अब one plus x, वहां जाके, क्या हो जाएगा, so क्या आगिया, minus x upon one plus x, तो y आपका देखो, यह है simplified form, y equals to x की form में आपने निकाल लिया, clear, अब क्या करना है, अब हमें dy by dx निकालना है, clear हुआ, so dy by dx हमें इसमें direct नहीं ही solve करना था, पहले simplify करके, फिर dy by dx निकालेंगे, तो easily हो जाएगा, अब, यहां पर कॉन सा rule लग रहा है आपका, question tool, clear, अब question tool कैसे बिटा, minus x, numerator हो गया, minus को इवन हम बहार ही रख दें, ठीके, सिर्फ इसका differentiate कर रहे है, क्योंकि sign का कोई rule नहीं है, minus आपका बाहर है, ठीके, अब, one plus x, denominator जो, x का differentiation क्या हो गया, one, minus, x, is one plus x का derivative करेंगे, तो क्या हो जाएगा, one, whole upon में, one plus x का whole square, तो देखो, बन रहा है, one plus x का whole square, बाहर, minus आ रहा है, और यहां पे, one plus x, minus x हो जाएगा, और denominator में, one plus x का whole square, x, x कट गया, तो final क्या आगे, आपके पास, minus one upon, one plus x का whole square, और यह हमें, proof करना था, dy by dx, clear, so last way, hence prove जरू लिख देना, ठीक है,